ओके सो इंडिया में अब आ चुका है फेस्टिवल टाइम एंड ये वही टाइम है जब online shopping e commerce websites अपने ढेर सारे you know online sales के साथ आएँगे एंड ढेर सारी ऑफर्स को लेके आएँगे। अब इनमें ज्यादातर जो ऑफर्स होती है वो या तो EMI पे होती है या नो कॉस्ट EMI पे होती है, फिर इंस्टेंट डिस्काउंट, कैशबैक्स एंड ये सारी चीजें तो आती ही रहती है। इस वीडियो में मैं आपको ये बताने वाला हूं कि आप Amazon app के थ्रू कैसे आप किसी भी प्रोडक्ट को आप बाय करो और आप उसे EMI पे कैसे आप कन्वर्ट कर सकते हो, ये हम देखने वाले हैं। अब चाहे आप इसमें credit card से पे करो या डेबिट कार्ड से पे करो, इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। बट अच्छी बात यह होगी कि मैं आपको इस वीडियो में वो पूरा स्टेप बाय स्टेप जो है ट्यूटोरियल बताऊंगा, ताकि अगर आपको कोई भी प्रोडक्ट Amazon app से EMI पे खरीदना है तो आपको उसमें बिल्कुल भी प्रॉब्लम ना आए एंड आप कोई गलती ना करो जिससे आपके जेब से कभी इंटरेस्ट पे ना करना पड़े, अगर वो नो कॉस्ट EMI है तो। अगर नॉर्मल EMI है तो वैसे भी उसमें क्या टर्म्स दिखाएंगे वो भी हम चेक कर लेंगे। तो चलो अब हम इस वीडियो को सीधा करते हैं शुरू एंड चलते हैं मेरे Mobile की स्क्रीन पे। ओके, तो ये हम आ चुके हैं मेरे Mobile की स्क्रीन पे एंड आप देख सकते हो मैंने Amazon app को कर दिया है इसमें इंस्टॉल और मैंने इसमें sign up and sign in सब करके रख लिया है। तो बेसिकली मेरा Amazon अकाउंट ऑलरेडी मैंने बना दिया है। अब इस वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले दोस्तों आप प्लीज़ मेरी इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और नीचे दिए हुए बेल नोटिफिकेशन आइकन को भी दबा दीजिए, ताकि मेरी ऐसे ही आपको हेल्प करने वाली लेटेस्ट वीडियोस जो भी मैं बनाऊं वो सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। तो अब चलो हम Amazon app को कर देते हैं ओपन। अब ये Amazon app के अंदर मैंने क्या किया है कि ऑलरेडी मैंने जो है मेरी कार्ट में मैंने Samsung Galaxy M21 इस Mobile को कर दिया है ऐड। तो एनी which ways मैंने मेरा प्रोडक्ट सिलेक्ट कर लिया, फाइनलाइज कर लिया और ये Mobile फ़ोन को मैंने कार्ट में ऐड कर दिया। अब मुझे पे करने के टाइम पे क्या करना है, मुझे यहाँ पे करना है प्रोसीड टू बाय एंड ये करने के बाद मुझे ये जो है मेरा डिलीवरी एड्रेस पहले कंफर्म करेगा and this is a dummy delivery address obviously. तो ये आप देख सकते हो। फिर मैं यहाँ पे सिलेक्ट कर देता हूँ डिलीवर टू दिस एड्रेस। अब यहाँ पे ये मुझे कौन सी डेट को डिलीवर होने वाला है ये बता रहा है, तो चलो इसको कर देते हैं कंटिन्यू। अब इसके बाद this is the main step कि अगर आपको किसी भी पेमेंट को EMI में कन्वर्ट करना है तो यहाँ से वो कैसे होगा। तो अब इसको हम थोड़ा डिटेल में देखेंगे। आप देख सकते हो यहाँ पे ये मेरे कार्ड का नाम दिख दिया है कि Amazon Pay ICICI Bank credit card and यहाँ पे नीचे जो है ये सारी डिटेल्स है कार्ड की। अब यहाँ पे अगर आप सीवीवी यहीं पे आप एंटर करके अगर आप कंटिन्यू करते हो यहाँ पे अभी एंटर करके, तो ये आपका जो है ये पे इन फुल का ऑप्शन सिलेक्टेड है, तो ये पे इन फुल हो जाएगा। अब आप इसके नीचे देख सकते हो यहाँ पे लिखा है नो कॉस्ट EMI, from 2661 per month. So ये Mobile पे अगर मैं ये Mobile अभी परचेज करता हूँ तो मुझे ये जो मेरा credit card है इस पर मुझे ये नो कॉस्ट EMI की ऑफर है। अगर आपके पास कोई और credit card हो तो आप उसे यहाँ से ये जो ऑप्शन है ऐड डेबिट क्रेडिट और एटीएम कार्ड, यहाँ से आप उसको ऐड कर दो एंड फिर अगर उस कार्ड पे भी ऑफर होगी तो आपको यहीं पे जो है यहाँ पे ये जैसे आप देख सकते हो यहीं पे ऐसे आपको दिखा देगा। अब अगर आपको इसके बाद ये नो कॉस्ट EMI में लेना है तो आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है, फिर आपको ये जो पे इन फुल वाला टैब है इस पे सिलेक्ट करना है। यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे लिखा है कि आपको ये जो है 5333 इंटू थ्री मंथ्स, मतलब थ्री मंथ्स की नो कॉस्ट EMI अवेलेबल है, सिक्स मंथ्स की नो कॉस्ट EMI अवेलेबल है। इसके बाद जो EMI के ये जो आपको जो ऑप्शंस दिखा रहा है ये nine months, twelve months, eighteen months and twenty four months, ये सारों पे जो है आपको ये 13.99% से लेके इस तरीके से आपको इंटरेस्ट चार्ज होगा हर साल का। तो यहाँ पे अगर आप एक एग्जाम्पल लेते हैं कि अगर आपने नाइन मंथ्स का सिलेक्ट किया तो आपको क्या आएगा पे करने के लिए, तो नाइन मंथ्स में आप देख सकते हो सिलेक्ट करने के बाद अगर आप नो डाउन पेमेंट के ऑप्शन पे जाते हो तो ये EMI पर मंथ आएगी, ये आपको इंटरेस्ट आएगा एंड ये आपको टोटल EMI का कॉस्ट बन के 16,946 हो जाएगा। अगर आप 3,999 की डाउन पेमेंट करते हो तो ये EMI आएगी 1412, इंटरेस्ट इतना एंड टोटल EMI कॉस्ट आपको 12,710 आएगी। अगर इसके बदले आप नो कॉस्ट EMI पे जाते हो देन ऑब्वियसली यहाँ पे आप देख सकते हो कि यहाँ पे, अच्छा यहाँ पे आप ये ध्यान रखना, ये 12,710 में आप 3,999 का डाउन पेमेंट है, सो 12,710 प्लस ऑलमोस्ट 4,000 रुपीज इसमें आप ऐड कर लो। अब ये है six months no cost EMI। अब ये है अपने काम की चीज, तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये EMI का डिस्काउंट हमें सिक्स थर्टी थ्री रुपीज Amazon अभी के अभी दे देगा एंड इंटरेस्ट जो है ये हमसे जो मेरी जो credit card कंपनी है ये मुझसे चार्ज करेगी 633, तो उसी के सामने Amazon ने हमें ऑलरेडी कर दिया, दिए, दे दिया है डिस्काउंट। एंड ये आप देख सकते हो अब मेरा जो टोटल EMI का जो कॉस्ट है वो हो गया है 15,999। तो बेसिकली ये Mobile जो 16,000 का दिखा रहा है प्रोडक्ट पेज पे हमें इतने का ही पड़ेगा। अब चलो मैं सिक्स मंथ्स के EMI के ऑप्शन को कर लेता हूँ चूज। अब ये हो गया, यहाँ पे सिलेक्ट कर लिया। अब यहाँ पे आप देख सकते हो ये नीचे लिख के आ गया है कि EMI rupees two thousand six sixty seven for six months no cost and total rupees fifteen thousand nine ninety nine. ये चीज पे ध्यान देना, यहाँ पे आप ऐसा कोई प्लीज चूज मत कर लेना, you know वो जो ऑप्शन है कि भाई जहाँ पे आपको ब्याज भरना पड़े। तो अगर आपके पास ऐसे credit card है जहाँ पे आपको नो कॉस्ट EMI मिलती है तो ये ज्यादा बेहतर है। अगर वो नहीं मिलती और फिर भी अगर आपको EMI पे ऑब्वियसली लेना पड़ता है, जो you know हमें करना पड़ता है क्योंकि अगर हमारा इतना बजट नहीं है, तो आपको ये चॉइस करना है एंड देन आपको आगे बढ़ना है। तो हम पहले एक बार ये नो कॉस्ट EMI का प्लान चॉइस करते हैं और हम इसमें बढ़ते हैं आगे। अब ये मैंने जो है मेरा सीवीवी नंबर एंटर कर दिया है एंड अब मैं इसे करता हूँ कंटिन्यू एंड ये ऑब्वियसली ये बिलिंग एड्रेस कंफर्म करवा रहा है तो ये भी मैंने कर दिया कंफर्म। अब यहाँ पे this is the main step. देखिए, अगर आप नो कॉस्ट EMI पे लेते हो कोई भी चीज़ तो यहाँ पे ये आपको दिखा देगा, ये जो डिस्काउंट है ये कि six thirty three rupees and five पैसे का आपको डिस्काउंट दे दिया है। और ये ही जो है ऑर्डर टोटल के नीचे आप देख सकते हो interest that would be charge by bank. तो यहाँ पे Amazon ने हमें ऑलरेडी इसका पहले से ही डिस्काउंट हमें अभी के अभी दे दिया। इंटरेस्ट तो बैंक बाद में आने वाले ये जो EMI जो हमने जो सिलेक्ट की है ये उतने महीनों तक लगने वाला है। ये देखिए, ये छह महीने तक में वो ब्याज निकालेगा, लेकिन एक बार Amazon ने हमें अभी के अभी डिस्काउंट दे दिया। अगर ये नो कॉस्ट EMI नहीं होता तो यहाँ पे नो कॉस्ट EMI वाला ये जो अमाउंट है ये नहीं आता, आपको डायरेक्टली ये इंटरेस्ट एंड ऑल चीज़ें बता देता। फिर ये यहाँ पे देखिए क्लियरली बता रहा है ये पेज पे कि EMI payable to bank is two thousand six sixty six point fifty into six months. और ये आप देख सकते हो this is important EMI information कि आपकी बैंक आपको सिक्स थर्टी थ्री रुपीज़ का इंटरेस्ट चार्ज करने वाली है, but no cost EMI offer के तहत हम आपको ये ऑलरेडी यहाँ से डिस्काउंट दे रहे हैं। सो, ये सब चीज़ें देखने के बाद आप फिर बाद में इसे कर दीजिए place your order and pay. The moment आप यहाँ पे ये क्लिक करोगे तो इसके बाद जो है आपको इसके आगे ओटीपी आ जाएगा आपके बैंक के कार्ड से, वो आपको एंटर करना है, सबमिट कर दीजिए एंड डन। फिर एक बार वो आपका ऑर्डर कंफर्म हो गया तो फिर आपके EMI यूं समझ लोगे आज आपने ऑर्डर प्लेस किया है, विद इन टू थ्री डेज जो है वो पूरा एमोर्टाइजेशन एक स्केड्यूल आ जाएगा आपके ईमेल आईडी पे बैंक की तरफ से कि आपकी ये पेमेंट्स किस तरीके से है, एंड बस फिर आपके पैसे कटने ऑलमोस्ट शुरू हो जाएंगे। So this is the way कि कैसे आप एक you know एक नॉर्मल ऑर्डर को आप EMI में कन्वर्ट कर सकते हो। इनफैक्ट अगर आपके पास नो कॉस्ट EMI का ऑप्शन है तो मेरी सलाह यही है कि पहले आप उसे चूज कर लीजिए एंड आप नो कॉस्ट EMI वाले ऑप्शन में आप EMI में जाइए ताकि आपका जो इंटरेस्ट है वो बच जाए। बट फिर भी अगर you know थोड़ी सी प्रॉब्लम है या कुछ है तो डेफिनेटली आप नॉर्मल EMI को सिलेक्ट कर सकते हो। एंड Amazon पे यूजुअली आप कोई भी प्रोडक्ट जो आपको खरीदना है तो you know it's like mobile phones, electronic की जो चीज़ें होती है या ढेर सारी ऐसी चीज़ें हैं जो थोड़ी हाई वैल्यू की होती है, तो हमें हर चीज़ पे EMI का ऑप्शन ज़रूर मिल जाता है। इनफैक्ट अगर आपके पास Bajaj Finserv का कार्ड है जो EMI का कार्ड आता है तो वो भी आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हो। हाँ जी, तो बस यही है पूरा वीडियो दोस्तों। आई होप सो कि आपको ये अच्छा लगा ये वीडियो एंड you know अब हम मिलेंगे मेरे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।